दे मोस्ट डेंजरस एंड मिस्टीरियस मैं ब्रम्भा मेगा स्टार चिरन जीवी सलमान खा नैन तारा और सत्यदेव तो ही यह मूवी बनी थी मोहन राजा के डारेक्शन में इस मूवी का बज़र था लगबग 135 करोड रुपे तो वहीं इस मूवी को बॉक्स ओफिस पर हिट होने के लिए कमाने थे कम से कम 1500 करोड रुपे पर इस म मूवी के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की तो इस मूवी ने अपने सुरुवाती साथ दिनों में कमाई की है 64 करोड 86 लाक रुपे की तो वहीं अपने आठवी दिन कमा लिए हैं लगबग 1 करोड साहांट लाक रुपे और अगर बात करें आज याने किसके नौवे दिन के कलेक् कलेक्शन हो रहा है 68 करोड-лично लाक रुपे तो वहीं इंडिन ग्रोस कलेक्शन हो रहा है लगबग 80 करोड रुपे और वहीं overseas में यह मूवी अब तक 38 करोड रुपे का कारूबार कर चुकी है तो इस मूवी का 9 दिनों का वर्ल्ड वयट कलेक्शन आ रहा है 118 करोड रुपे यस गाईज 9 दिन और 118 करोड रुपे और ये मुवी अब तक बॉक्स ओफिस पर हिट का टेक नहीं ले पाई है और अब इस मुवी का कलेक्शन एक की बाद एक ड्रोप होना स्टार्ट हो गया है तो गाईज अब देखना ये है कि ये मुवी बॉक्स ओफिस पर हिट का टेक ले पाती है या फिर हो जाती है फ्लॉप तो गाईज आप लोग क्या लगता है गौड फादर मुवी बॉक्स ओफिस पर लाइफ टाइम कितने करोड का कलेक्शन करेगी अपनी रहे मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा होगा चैनल पहली बार आए है तो चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले क्योंकि आपको मिलते रहेगी चैनल पे हर मुवी की बॉक्स ओफिस रिपोर्ट मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई